इन्डिया अपने हकुक के लिए लडो मैं ये नहीँ चाहता कि एक दूस्रे से लडो वो मोधी करते हैं dividant rule लेकिन मैं नहीं मैं देश को एक रखना चाहता हूं रावल जी देश को एक रखना चाहते हैं रावल जी तो बोले भई मैं तो मुभबत की दुकान खोला हूँ, नफरत की नहीं, लेकिन या बीजे पी आरेसेस ये तो नफरत की दुकान खोलके बैटे हैं, और इसी के वज़े से आपको हुशार रहना चाहिए, अगर आप ये कहें, अरे सुनो वई, सुने तो ही द्नान आता है, द्नान आये तो ही आप बोल सकते हैं, स्लोगन साउटिंग मेरे लिए कले तो मैं खुश हो जाओंगा, बाकी का समझ तो नहीं पाएंगे आप, देखो, बीजे पी और आरेसेस, इतनी बुरी है, और उसके संग में इनों हैं, फर्ज करो, अगर कोई आदमी, हम कहते हैं, भई ये वीज के जैस हैं, ये लोग बहुत डेंजर हैं, इसलिए उनको दूर रखो, उनको टेस्ट मत करो, हमने कहां, अगर कोई ये कहता है, भई हम बोलते, ये विश है, पॉईजन है, इसके पास मत जा, उसको देखो मत, अगर कोई ये भी कहता है, नहीं वो विश है, या नहीं, मैं ज़रा च चाट के देखता हूँ, तो क्या होगा, अरे तुम चाट के देखे तो भी मरेंगे, दूर से देखे तो उनका अन्यायत्याचार भी तुमको मालूम होगा, तो जैसा ये आरे से सरुभी जैपी, ये विश जैसे है, पॉईजन है, एक एक करके हमारे हकोग को चीन ले रहे हैं, हमारे जितने भी हक थे, महिलाओं के ओ, यस्टी के ओ, यस्टी के ओ, वो सब खतम कर रहे हैं, आप देखे ये बाजू मनिपूर में, क्या हो रहा है, अजारों लोक मर रहे हैं, महिलाओं का रेप हो रहा है, सेकड़ों गाडियां जल गए घर जल गए काए मोधी जी काए भीजेपी यहां सिर्फ हमको दिखाने के लिए वहां यहां ऐसा फिरते हो जाके अपनी सूरत बताओ मणिपूर में जाके बताओ नागालेंड में तब आपको मालूम होगा कि देश का देश को एक रखने के लिए अगर कुर्बानी भी देना पड़ती है तो आपको देना पड़ेगा रखने के लिए घजाओ के लिए करेम सीघाने करे लिए देना पड़ी भी की देशार्यव मालूम होगा पो आपको जाके लिएूछ से का रखने के लिए चूगर के लिए।